हलो स्टुडेंट वेलकम तो अटोल टूटोरियल मैं हूँ दिली पाग मोडे और आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चानल जहाँ पर हम 10 स्टेट बोर्ट सीबसी आइससी और उसके साथ साथ 1112 साइंस का स्लाबस अपलोड करते हैं दोस्तों तो प्रिवेस लेक्चर में हम आगे एकजंपल यह पर लेने वाले है अभी सेकेंड लेक्चर में तो देख़े हैं हमारा फर्स एकजंपल होगा दोस्तों यह पर एकजंपल्स सेकेंड एकजंपल होगा हमारा दोस्तों ए f If cos theta is equal to root 3 upon 2, then find the value of 1 minus seg theta upon 1 plus cosec theta. तो देख्टे स्टोडेंट यहापे हमें cos theta के value दी गई है, root 3 upon 2, और हमें value find out करने के लिए बोला है, 1 minus seg theta upon 1 plus cos theta. तो देख्टे हैं हमें यहापे कैसे value find क्या जाता है, यहापे given, given में हमें क्या दिया है, cos theta का ratio यहापे हमें given में दे दिया गया है, cos theta हमें दिया गया है, root 3 upon 2, तो देख्टे हमें यह value find out करने है, तो सबसे पहले हमें seg theta और cosec theta की value find out करने पड़ेगी, और हमें पता होता है, seg theta का value कैसे find out करते हैं, यह दिया हम cos theta का reciprocal कर लेते, तो हमें क्या मिल जाता है, seg theta मिल जाता है, तो यह पर हमें पता है दोस्तो, we know that seg theta is equal to 1 upon cos theta, तो यह से हमारा seg theta और जाएगा, seg theta is equal to 1 upon cos theta की value क्या है दोस्तों हमारे पास, root 3 upon 2, root 3 upon 2 यह दोस्तों, तो यह पर हमें solve करेंगे इसे, तो यह पर answer क्या जाएगा दोस्तों हमारा seg theta is equal to, ad denominator का denominator है, तो यह पर हमारा numerator में चला जाएगा, 2 हमारा उपर चला जाएगा, तो यह से हमारा answer आजएगा, 2 upon का root 3 तो यह होगे हमारा sec theta similarly हमें यहापे second value भी find out करनी पड़ी के दोस्तों हमें cosec theta भी find out करना पड़ेगा तो हमें पता है cosec theta का relation और cos theta का relation नहीं है cosec theta और sec theta का भी relation नहीं है लेकिन हमें पता है cosec का relation होता है हमारा sin के साथ तो यदि हम यहाँ पे cos theta के help लेके sin theta यदि find out कर लेते तो sin theta का reciprocal निकल के हम उसक भी निकल सकते तो यहाँ पे हमें और एक identity पता होती है दोस्तों क्या identity है हमारी sin square theta plus का cos square theta is equal to 1 now cos theta की value यदि हम यहाँ पे substitute करेंगे तो यहाँ से answer आ जाएगा हमारा sin square theta plus root 3 upon 2 whole bracket square is equal to 1 now अभी है पे इसका square कर लेंगे दोस्तों हम यहाँ पे sin square theta root 3 का square क्या होता है दोस्तों हमारा root or square हमारा cancel हो जाएगा यह पे 3 बच जाएगा और 2 का square आ जाएगा हमारा 4 is equal to 1 now यह दि हमें sin theta की value find out करने है तो 3 upon 4 हमारा plus है LHS के side में जाके क्या बन जाएगा हमारा minus बन जाएगा तो sin square theta is equal to 1 minus 3 upon 4 तो यहाँ पे हम cross multiplication कर लेंगे दोस्तों 1 into 4 is 4 minus का 3 upon में 4 तो यहाँ से हमारा sin square theta आ जाएगा दोस्तों 1 upon 4 लेकिन हमें value find out करने है दोस्तों sin theta की यह दि हमें square cancel करना है तो दोनों side हमें क्या करना पड़ेगा taking square root on both side taking square root on both side यह दि हम दोनों side को square root करते है तो हमारा square cancel हो जाएगा यहाँ पर बच जाएगा हमारा sin theta is equal to 1 का square root 1 ही होता है और 4 का square root होता है हमारा 2 4 का square root होता है हमारा 2 तो यहाँ पर sin theta का value बन गया हमारा 1 by 2 लेकिन दोस्तों हमें यहाँ पर देखो cosec theta find out करना है यह दि हमें पता है cosec theta की value क्या होती है यहाँ पर देखो तो हो जाता है हमारा cosec theta तो अभी last time हमारी बच्ची है दोस्तों cosec theta हमें पता है फिर से क्या पता है हमें यहाँ पर देखो cosec theta की value हमें find out करनी है तो cosec theta का क्या formula होता है दोस्तों 1 upon sin theta now 1 upon sin theta की value हमने find out के वो value हमें substitute करेंगे 1 by 2 तो यह से हमारा cosec theta आ जाएगा दोस्तों cosec theta आ जाएगा 2 उपर दी चला जाएगा तो 2 upon 1 तो finally हमारा cosec theta आ गया 2 क्या आ गया दोस्तों 2 आ गया now अभी दो value हमारी find out हो गई है पहली value तो हमने find out की sec theta और second value हमने find out की दोस्तों यहाँ पे अभी देखते हैं हमें क्या find out करने के लिए बोला है question में 1-6 तीटा आपन 1 plus का cost तीटा देखते हैं बारे बारे से अभी find out करेंगे वह value जो भी है लो हमें अभी find out करने हैं उसे consider कर ले दे consider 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 क्या देखते हैं दोस्तों हमें 1- का सेख तीटा अपन 1- प्लस का कोशेख तीटा नाउ इसी कोल टू अभी है पर हम सेख और कोशेख की value सेफ सब्सक्टिविट कर देंगे 1- का सेख तीटा सेख तीटा की value क्या है हमारे पास दोस्तों वह तू अपन का root 3 whole divided by whole divided by 1 plus 1- प्लस कोशेख तीटा की value क्या है दोस्तों हमारे पास 2 अभी इससे solve करेंगे हम इसका इदे हम cross multiplication करेंगे 1 into root 3 that is root 3 minus का 2 as it is और whole divided by हमारा root 3 as it is आ जाएगा और इसके बाद हमारा divide में क्या बन जाएगा 2 plus 1 मतलब 3 आ जाएगा तो finally दोस्तों हमारा answer क्या आ गया यह पर हमारा answer आ जाएगा 1 minus 1 minus sec theta upon 1 plus cosec theta is equal to root 3 minus 2 whole divided by दोनों का multiplication हो जाएगा तो यह से आ जाएगा 3 root 3 तो यह हो गया दोस्तों हमारा final answer ना देखो दोस्तों फिर से में एक बार उपर आपको write करके देखता हूँ देखे क्या uhan dot के है है हमने यह पर question में हमें क्या दिया था cost theta की value दिए दोस्तों हमें और उससे हमने sc theta find out के लिए sign theta पहले तो find out कर लिया दोनों value all find out करने के बाद मेर अबंदे क्या है substitute क्या है यह था हमारा सेकनें एक्जामपल और नाव देखते अभी next example हमारा क्या है question number 3 prove that prove that इस type के question जो हो बहुत ही important है दोस्तो prove that sin square theta upon cos theta plus cos theta is equal to is equal to sec theta now यह पर दोस्तों क्या दिया है हमें prove करने के लिए बुलाए sin square theta upon cos theta plus cos theta is equal to हमें क्या prove करने के लिए बुलाए sec theta तो देखते हैं जब भी हमारे पास prove that का और show that का question आता है तो सबसे पहले हम क्या consider करते है LHS side consider करते है consider consider LHS तो LHS side क्या है दोस्तों हमारे पास sin square theta upon cos theta plus का cos theta now अभी यह से हम solve करेंगे और RHS की value यह पर हम find out करेंगे तो यह पर दोको दोस्तों क्या करेंगे हम सबसे पहले तो यहापर cross multiplication कर लेंगे तो cross multiplication क्या आ जाएगा हमारा sin square theta as it is plus cos theta into cos theta क्या बन जाएगा दोस्तों हमारा cos square theta और upon में आ जाएगा हमारा यह cos theta now one upon one upon cos theta इसको reason देंगे दोस्तों हम यह पर sin square plus cos square की value यह पर मैंने क्या पूट किया one क्यूंकि हमें पता है sin square theta plus cos square theta यह identity होता है हमारा उसका answer क्या होता है दोस्तों one होता है now आगे solve करेंगे यह पर और हमें यह भी पता है यह भी पता है दोस्तों one upon cos theta मतलब cos का एरिया हम reciprocal करते हैं तो हमें क्या मिल जाता है sec theta मिल जाता है दोस्तों तो one upon cos theta हमारा बन जाएगा यह पर sec theta और यह ही हमारा क्या है RHS और से टिटाए हमें क्या दिया है दोस्तो RHS दिया है तो यह हो गया हमारा RHS तो यह पर हमने क्या दिखा दिया दोस्तो LHS is equal to RHS हम दिखा दिते तो यह पर हमारा जो भी हमें कोशन दिया आया था वो हो गया हमारा यह पर प्रूब एदि आप हमारे चानल पर नहीं हो तो चानल को लाइक करो सब्सक्राइब करो ताकि हम जो भी आगे वीडियोज यह पर अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको आजाएगे थैंक यू सुमच